नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Laser Printer और Inkjet Printer के बारे में बात करेंगे और साथ में ये भी जानेंगे कि Laser Printer और Inkjet Printer में क्या अंतर है और आपको अपने घर या ऑफिस या फिर बिजनेस के लिए कौन सा Printer खरीदना चाहिए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। Inkjet Printer और Laser Printer दोनों ही Non-Impact Printer के प्रकार हैं। Non-Impact Printer वे Printer होते हैं जिसमें print head या paper के बीच में कोई भी physical या mechanical contact नहीं होता है। इसमें प्रिंटिंग स्प्रे या लेज़र द्वारा की जाती है। इनकी प्रिंट क्वालिटी की वजह से आजकल ज़्यादातर इन्हीं Printer का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों पहले बात करते हैं Inkjet Printer की। तो Inkjet Printer एक ऐसा Printer है जो किसी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए paper पर इंक की बहुत छोटी-छोटी ड्रॉप्स को स्प्रे करता है, यानी Inkjet Printer paper पर इंक का छिड़काव करता है और text और इमेजेस को paper पर प्रिंट करता है। paper पर इंक को स्प्रे करने के लिए इसके print head में nozzles लगी होती है। Inkjet Printer में आयोनाइज्ड इंक का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें एक मैग्नेटिक प्लेट होती है जो इंक के डायरेक्शन को डिसाइड करती है। इस प्रिंट में एक paper feed assembly, ink cartridge, print head, stabiliser bar और बेल्ट जैसे कंपोनेंट्स होते हैं जो प्रिंटिंग में इसकी मदद करते हैं। Inkjet Printer के कंस्ट्रक्शन के दौरान Printer मैन्युफैक्चरर्स द्वारा दो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। पहली है Thermal Bubble और दूसरी है Piezoelectric. Thermal Bubble technology में टाइनी रजिस्टर द्वारा हीट जनरेट की जाती है और फिर इस हीट के द्वारा बबल्स को क्रिएट करने के लिए इंक को वेपोराइज किया जाता है। जब बबल एक्सपेंड होता है तो कुछ इंक नोजल से निकल कर आती है जो कि paper के ऊपर स्प्रेड हो जाती है। इस टेक्निक का इस्तेमाल मुख्यतः कैनन और एचपी कंपनीज द्वारा किया जाता है। दूसरी टेक्नोलॉजी है Piezoelectric. इस टेक्नोलॉजी में पाइजो क्रिस्टल का इस्तेमाल किया जाता है। इस क्रिस्टल को हर एक नोजल के इंक रेजरवायर के पीछे की ओर रखा जाता है। क्रिस्टल टाइनी इलेक्ट्रिक चार्ज की वजह से वाइब्रेट होने लगता है। इस वाइब्रेशन की वजह से इंक को टाइनी ड्रॉप्स नोजल में से बाहर निकल के आती है। इस टेक्निक का इस्तेमाल मुख्यतः एप्सन द्वारा किया जाता है। जो तो दुनिया का पहला Inkjet Printer इचिरो इंडो के द्वारा जापान में बनाया गया था। बाद में 1976 में हेवलेट पैकर्ड के द्वारा इसको डेवलप किया गया और धीरे-धीरे विभिन्न चरणों में ये आज के Inkjet Printer की अवस्था में पहुंचा है। Inkjet Printer की हेल्प से आप text डॉक्यूमेंट और इमेजेस दोनों को आसानी से प्रिंट कर सकते हैं, लेकिन Inkjet Printer कलर इमेजेस और फोटोग्राफ्स के लिए बेहतरीन काम करते हैं। Inkjet Printer सभी प्रकार के paper के साथ काम कर सकते हैं, लेकिन हाई क्वालिटी पेपर्स में ये सबसे बढ़िया काम करते हैं।
लेकिन Inkjet Printer का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि अगर आप इस Printer को लंबे समय तक इस्तेमाल नहीं करते हैं तो इसकी कार्ट्रिज की इंक सूख जाती है और फिर आपको इसे दोबारा इस्तेमाल करने के लिए साफ करना होता है। इसकी कीमत और इसमें होने वाला खर्चा दोनों Laser Printer की अपेक्षा काफ़ी कम होती है। हालांकि Inkjet Printer की प्रिंटिंग थोड़ी स्लो होती है, इसके बावजूद भी यह एक सस्ता और काफ़ी लोकप्रिय Printer है। इसकी प्रिंट क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और घर में और छोटी शॉप में इस्तेमाल करने के लिए ये एक best printer है। इसके बाद अब बात करते हैं Laser Printer की। तो Laser Printer एक ऐसा Printer होता है जो कि टेक्स्ट और इमेजेस को पेपर पर प्रिंट करने के लिए एक फोकस बीम या लाइट का इस्तेमाल करता है, यानी इसमें पेपर पर इमेज को प्रिंट करने के लिए laser technique का इस्तेमाल किया जाता है। Laser Printer एक fast स्पीड से चलने वाला Printer है जिसकी प्रिंट क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन और किफ़ायती है। Laser Printer में एक ड्रम लगा होता है जो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज होता है। जैसे ही ड्रम रोटेट होता है वैसे लेज़र बीम उससे स्ट्राइक करता है। ये लेज़र लेज़र बीम लाइट के फोटॉन्स होते हैं। लेज़र बीम उस ड्रम पर डिज़ायर डाटा की कॉपी बना देता है। लेज़र प्रिंट की कार्ट्रिज में इंक को powder के रूप में भरा जाता है जिसको कि toner कहा जाता है। ये इंक powder पॉजिटिव चार्ज होता है। जैसे ड्रम रोटेट होता है toner powder उस हिस्से से चिपकता है जहां पर लेज़र बीम ने डाटा की कॉपी बनाई है। ड्रम पूरा रोटेट होने के बाद पेपर एक बेल्ट से निकलता है। पेपर को नेगेटिव चार्ज किया जाता है। जैसे जैसे पेपर बाहर जाता है वैसे डिस्चार्ज होता जाता है। फिर पेपर एक फ्यूज से गुजरता है। पेपर फ्यूज से जाते समय हीट के कारण toner पिघलता है। जिस हिस्से में toner चार्ज होता है वो पेपर से चिपक जाता है। ये जो फ्यूजन प्रोसेस है ये हीट या प्रेशर से होता है, इसलिए जब भी कोई पेपर Laser Printer से प्रिंट होकर निकलता है तो वो थोड़ा गर्म होता है। अगर Laser Printer की हिस्ट्री की बात करें तो Laser Printer का आविष्कार 1969 में गैरी स्टार्कवेदर के द्वारा किया गया था, किंतु इसका पहला जो कमर्शियल उपयोग था वो 1976 में IBM मॉडल 3800 था, जिसका उपयोग की लेटर या अन्य डॉक्यूमेंट्स के प्रिंटिंग में किया जाता था। इसके बाद 1984 में हेवलेट पैकर्ड ने आम जनता के लिए Laser Printer का आविष्कार किया था। ये जो Laser Printer है ये Inkjet Printer की तुलना में अधिक विश्वसनीय होते हैं। इस Printer को अगर आप लंबे समय तक इस्तेमाल नहीं भी करते हैं तब भी इसकी कार्ट्रिज की जो इंक है ख़राब नहीं होती है। Laser Printer की जो प्रिंटिंग क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है और ये fast भी होती है। इसके साथ ही Laser Printer से प्रिंटिंग काफ़ी सस्ता होता है। यही कारण है कि इस प्रिंट का उपयोग बहुत सारे ऑफिसेज में किया जाता है।
अब इसके बाद बात करते हैं Inkjet Printer और Laser Printer के बीच में डिफरेंसेस की। तो Inkjet Printer सस्ते होते हैं, लेकिन इसकी कार्ट्रिज की रिफिलिंग काफ़ी महंगी होती है। दूसरी ओर Laser Printer महंगे होते हैं, साथ ही Laser Printer में इस्तेमाल होने वाले कार्ट्रिज और toner भी ज़्यादा महंगे आते हैं, लेकिन इन्हें बार बार बदलने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। Inkjet Printer में कार्ट्रिज में ink liquid form में होती है, जो लंबे समय तक इस्तेमाल न होने पर सूख जाती है, जबकि Laser Printer में ink toner या powder के रूप में होती है, ये लंबे समय तक इस्तेमाल न करने पर भी सूखती नहीं है। Inkjet Printer की स्पीड स्लो होती है, ये करीब छः पेज प्रति मिनट होती है, जबकि Laser Printer inkjet Printer की तुलना में काफ़ी स्पीड में डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट करता है, ये लगभग 20 पेज प्रति मिनट प्रिंट कर सकता है। अगर किसी डॉक्यूमेंट की प्रिंटिंग की क्वालिटी की बात आती है तो Laser Printer बेहतर प्रिंटिंग क्वालिटी प्रदान करता है। अगर साइज़ की बात की जाए तो Laser Printer साइज़ में बड़े होते हैं, जबकि Inkjet Printer कम जगह घेरते हैं। तो laser printer black and white documents को प्रिंट करने के लिए बेहतर होते हैं, जबकि Inkjet Printer कलर फोटो को अच्छे से प्रिंट करते हैं। अगर पर पेज के प्रिंट करने की कॉस्ट को देखा जाए तो Laser Printer सस्ते होते हैं। अब अगर हम बात करें कि Laser Printer और Inkjet Printer में सबसे अच्छा कौन है, ये बताना बड़ा कठिन है क्योंकि दोनों ही Printer का इस्तेमाल काफ़ी किया जाता है और दोनों की अपनी अपनी विशेषताएं हैं। हाँ, यदि आप स्टूडेंट हैं और आप असाइनमेंट, प्रोजेक्ट या कलर्स इमेजेस प्रिंट करते हैं तो कोई Inkjet Printer आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। यदि आपको ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंटिंग की ज़रूरत है और ज़्यादा मात्रा में प्रिंट की आवश्यकता होती है तो आपके लिए Laser Printer एक अच्छा विकल्प हो सकता है। इसकी प्रिंटिंग स्पीड भी fast है और ये बेहतरीन प्रिंट क्वालिटी भी प्रदान करता है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।